Hello friends, welcome back to my channel cooking with Swati. तो आज मैं बना रही हूँ सब्ज़ी veg handi diwani। तो जिसके लिए मेरे पास जो भी सब्ज़ी थी आप कुछ भी काट सकते हैं। तो मैंने इसमें प्याज, शिमला मिर्च, गाजर, बीन्स, आलू, मशरूम और ब्रोकली ये सारी सब्ज़ी ले लिया है और अब मैं इसे कट कर लिया है और आप किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। इसके बाद मैंने एक कढ़ाई में थोड़ा सा घी ले लिया है और इसमें थोड़ा सा नमक डाल के इसे थोड़ा सा सौटे कर लेंगे। सिर्फ दो से तीन मिनट तक इसे कुक करना है। उसके बाद मैंने इसके लिए या इसके ग्रेवी के लिए मैंने एक कढ़ाई और ली है और इसमें थोड़ा सा मैंने सरसों का तेल डाल दिया है और इसमें दो बड़े प्याज कट कर लिए हैं पतले पतले और इसे थोड़ा सा रेड करना है और इसी स्टेज में मैं इसको थोड़ा सा रेड करूँगी। तो ये सब्ज़ी खाने में बहुत टेस्टी और यमी है, इसको एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा। और अब प्याज को थोड़ा सा मैं रेड करने के लिए इसमें थोड़ा सा मैंने सॉल्ट दे लिया है कि प्याज जल्दी से हो जाए और जितना भी आप लाल करेंगे इसके प्याज का टेस्ट अच्छा ही आएगा। उसके बाद मैंने इसमें लहसुन और थोड़ा सा अदरक भी डाल दिया है और मैंने गैस ऑफ़ कर दिया है, मुझे लहसुन अदरक पकाना नहीं है। और काजू भी मैंने इसमें डाल दिया आठ दस और इस सबको इस तरह से चला लिया है और इसके बाद इसमें ग्राइंड कर दूँगी। तो आ, थोड़ा सा ठंडा पानी डाल के इसे आप ग्राइंड कर सकते हैं। इसके बाद मैंने कढ़ाई में तेल डाल दिया है और इसमें जीरा और गरम स्पाइसेस डाल के मैंने इसमें काली मिर्च, इलायची और बड़े सब चीज़ डाल के इसको मिक्स कर लिया। इसमें दो तेज पत्ता डाल दिया है और इसके बाद मैंने इसमें दो टमाटर की प्यूरी डाल दिया है। इसे थोड़ा सा चला लेंगे और थोड़ा सा इसको भूनने के बाद इसके बाद मैं इसमें प्याज और काजू का जो पेस्ट होता है इसे अब डाल देंगे और डाल के सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद मैं इसमें हल्दी, थोड़ा सा रेड चिली पाउडर और अब मैं इसमें थोड़ा सा स्वाद अनुसार सॉल्ट भी डाल दूँगी। और इसमें अब मसाले में इसमें मैंने सिर्फ जीरा पाउडर, धनिया पाउडर और ये सब डाल दिया है और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। नमक थोड़ा स्वाद अनुसार ही डालिएगा क्योंकि मैंने इसमें नमक को दो से तीन बार ऐड किया है। अब इसमें मैं एक बड़ा चम्मच केचप ऐड कर रही हूँ, टमाटर केचप है। और अगर ना हो तो आप इसमें टमाटर प्योरी होती है वो भी डाल सकते हैं। तो मैंने इसमें टमाटर केचप डाल के इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। जब तक इसमें तेल ना छोड़ दे तो सब्ज़ी को उतना ही भूनेंगे। उसके बाद इसमें सारी सब्ज़ी ऐड करके तो अब मैंने इसमें थोड़ा सा नमक ही ऐड किया है और आपको इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे। इसमें मैंने दो छोटे गिलास पानी ऐड की है, आपको जितना ग्रेवी तैयार करना है उस हिसाब से कर सकते हैं। तो मैंने ग्रेवी को न, बहुत ज़्यादा नहीं रखा है। और लास्ट में जब सब्ज़ी मेरी पक जाएगी तो इसमें मैंने कस्तूरी मेथी डाल दिया है और ये सबको अच्छी तरह से चला लेंगे। और मेरी सब्ज़ी परफेक्टली हो चुकी है पाँच मिनट के अंदर। मैं इसमें धनिया से गार्निश करने के बाद इसे सर्व कर लूँगी। तो इसके लिए मैंने एक रोटी गार्लिक बनाया था जो नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखाऊंगी। Thank you for watching my video. Okay, bye bye.